Everyone, welcome to our channel. आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके लिए लेकर आए हैं। रिसेंटली अभी बाफ्टा अवार्ड दिया गया है और इससे बहुत सारे एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसलिए हम आपके लिए ये लेकर आए हैं। इसको ध्यान से देखिएगा और जितने भी क्वेश्चंस हैं उनको याद रखने की कोशिश कीजिएगा। इसका PDF हम आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देंगे। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा, वहाँ से क्लिक करके आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं बाफ्टा एक्चुअली है क्या। तो बाफ्टा का फुल फॉर्म है British Academy of Film and Television Awards. ये बाफ्टा इसको कहते हैं, British Academy of Film and Television Award. और ये वहाँ पे ब्रिटिश और अमेरिकन मूवीज़ से रिलेटेड Awards दिए जाते हैं। जैसे यहाँ पे फिल्म फेयर होता है, आप देखते हो फिल्म फेयर Awards अभी रिसेंटली दिया भी गया था, उसमें हमने सारे लिस्ट आपको अपने चैनल पे प्रोवाइड किए थे। तो बाफ्टा भी इसी तरह का अवार्ड है और ये सबसे पहले स्टार्ट किया गया था 29 मई 1949, 1949 को ये पहली बार बाफ्टा अवार्ड दिया गया था। इस बार 10 और 11 अप्रैल को ये बाफ्टा अवार्ड दिया गया है और आप जानते हो कि कोरोना पैंडेमिक काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है अभी के टाइम में, तो इसीलिए ये डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू किया गया है। इसमें बहुत कम लोग शामिल हुए थे और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ये सारे Awards दिए गए हैं। सबसे पहले देख लेते हैं सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड 2021 में बाफ्टा की तरफ से किसे मिला है। तो ये है नोमाडलैंड। नोमाडलैंड को सर्वश्रेष्ठ फिल्म मिला है बाफ्टा की तरफ से, तो ये याद रखिएगा। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जो है वो एंथनी हॉपकिंस को मिला है for the Father. The Father movie के लिए एंथनी हॉपकिंस को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। अगला है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री, तो ये है फ्रांसिस मैकडॉर्मेड और इनको नोमाडलैंड के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। बेस्ट एक्ट्रेस, एक्ट्रेस का अवार्ड नोमाडलैंड के लिए फ्रांसिस मैकडोरमेड को दिया गया है। अगला है बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड, तो ये दिया गया है क्लोई झाओ को। क्लोई झाओ को बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड दिया गया है। अगला है बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर, तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर जो है वो डैनियल क्लुइया को मिला है। डैनियल क्लुइया को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के लिए अवार्ड दिया गया है। अगला है बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस, तो ये है यू जुंग योन, इनका नाम है यू जुंग योन, इनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। BAFTA 2021 में किस भारतीय को बेस्ट एक्टर के लिए नॉमिनेशन मिला था? ये आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, वीवीआई, ये ज़रूर नाम याद रखिएगा। ये है आदर्श गौरव, जिन्हें ये ऐसे भारतीय हैं जिन्हें बेस्ट एक्टर के लिए नॉमिनेशन, नॉम, नॉमिनेशन इनका मिला था, लेकिन इनको अवार्ड तो नहीं मिला। लेकिन ये ज़रूर याद रखिएगा, हो सकता है किसी न किसी एग्जाम में ये ज़रूर पूछ दे कि बाफ्टा में 2021 में किस भारतीय को बेस्ट एक्टर के लिए नॉमिनेशन मिला था, तो ये है आदर्श गौरव और इनको The white tiger के लिए बेस्ट एक्टर कैटेगरी में भारतीय अभिनेता आदर्श गौरव को नॉमिनेशन मिला था। मूवी का नाम भी याद रखिएगा, द वाइट टाइगर। अगला है सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये है मूवी सोल, इसको मिला है एनिमेटेड फीचर फिल्म का अवार्ड। अगला है बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड किसको दिया गया है? तो द द प्रेजेंट, ये बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड इसको मिला है। अगला है स्क्रीन प्ले का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये स्क्रीन प्ले का अवार्ड जो है वो बेस्ट स्क्रीन प्ले अवार्ड, तो ये प्रॉमिसिंग यंग वुमन के लिए एमराल्ड फनेल को दिया गया है। एमराल्ड फनेल को द प्रॉमिसिंग यंग वुमेन के लिए स्क्रीन प्ले का अवार्ड दिया गया है। अगला है आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म का अवार्ड किसे दिया गया है? आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म, तो ये है the promising young woman. Promising young woman जो है वो आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म है जिसको ये अवार्ड मिला है। आप जानते हो कि बाफ्टा जो है वो उन्नीस सौ उनचास में ये स्टार्ट किया गया था, पहले ही मैंने बताया था, मई उन्नीस सौ उनचास, और ये इसका चौहत्तरवां संस्करण था, सेवेंटी फोर्थ एडिशन था ये बाफ्टा का। आइए देख लेते हैं एक बार फिर से कंप्लीट लिस्ट जो है विनर्स 2021 का कौन कौन से हैं। तो बेस्ट फिल्म फिल्म आप जानते हो नोमाडलैंड है। Best actor sir Anthony Hopkins हैं, इनको द फादर के लिए मिला है। बेस्ट फिल्म आप पहले ही देख चुके हो नोमाडलैंड है। आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म पहले ही मैंने बताया था promising young woman. Outstanding debut debut by a British writer, director और प्रोड्यूसर, तो ये है हिज हाउस के लिए रेमी विक्स को मिला है। ये राइटर और डायरेक्टर दोनों हैं। Best film not in English language, ये है अनदर राउंड, ये ENGLISH लैंग्वेज में नहीं है और इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है जो कि ENGLISH लैंग्वेज में नहीं है, तो ये है अनदर राउंड। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री जो है वो my octopus teacher, best documentary my octopus teacher के लिए मिला है। क्वेश्चन जो पूछा जा सकता था वो हमने आपको पहले बता दिया था, पर एक बार आप ये लिस्ट ज़रूर देख लीजिएगा, इससे हो सकता है कि कहीं कोई ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया जाए जो हमने क्वेश्चन में नहीं डाला हो, इसलिए ये हमने सारी कंप्लीट लिस्ट यहाँ पे आपको दे दी है। बेस्ट एनिमेटेड फिल्म आप जानते हो सोल है। बेस्ट डायरेक्टर क्लोई झाओ जो है वो नोमाडलैंड के लिए इनको मिला था। बेस्ट ओरिजिनल स्क्रीन प्ले ये प्रॉमिसिंग यंग वुमन के लिए एमराल्ड फनेल को मिला था। बेस्ट एडेप्टेड स्क्रीन प्ले यह है the father Christopher Hampton and Florian Zeller, Florian Zeller and Christopher Hampton को मिला है।
अगला है बेस्ट लीडिंग एक्ट्रेस, ये फ्रांसिस मैकडॉर्मिड इनको मिला है नोम नोमाडलैंड के लिए। Best leading actress Frances McDormand. Best leading actor ये एंथनी हॉपकिंस है, द फादर के लिए इनको मिला है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस ये है यू जुंग योन और इनको मिनारी के लिए ये अवार्ड दिया गया है। बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर ये है डेनियल कलुइया, डेनियल कलुइया और इनको मिला है जुदस एंड ब्लैक मैनी मैसिया के लिए। अगला है बेस्ट ओरिजिनल स्कोर, ये आप जानते हो सोल के सोल की मूवी के लिए दिया गया है जॉन बेटेस्टे को। बेस्ट कास्टिंग जो है वो रॉक्स को मिला है। बेस्ट सिनेमेटोग्राफी ये नोमाडलैंड है। नोमाडलैंड काफ़ी ज़्यादा बार इसको सबसे ज़्यादा बार अवार्ड मिला है इस बार बाफ्टा में। तो ये भी क्वेश्चन ज़रूर याद रखिएगा कि सबसे ज़्यादा अवार्ड्स किस फिल्म को मिला है, तो ये नोमाडलैंड है। बाफ्टा एकेडमिक फेलोशिप तो ये एंग ली है। ई राइजिंग स्टार अवार्ड तो ये बकी बैकरी को मिला है। Outstanding debut by British writer director and producer पहले ही बता चुके हैं, रेमी विक्स हैं। एडिटिंग साउंड ऑफ मेटल ये माइकल ईजी नेल्सन है। प्रोडक्शन डिज़ाइन ये आप ये सारी चीज़ें इतना नहीं पूछी जाती हैं, पर आप यहाँ पे देख सकते हो। मेकअप एंड हेयर के लिए है, साउंड के लिए है, प्लस स्पेशल विजुअल इफेक्ट के लिए Andrew Lockie, Andrew Jackson, Scott Fisher और Tenet. British short animation the Owl and the Pussycat, Molehill, Laura Duncalf. British short film the present है, इसको ज़रूर याद रखिएगा, British short film the present. तो ये कंप्लीट लिस्ट थी, प्लस इसके साथ क्वेश्चन था। एक क्वेश्चन इसमें और ऐड कर दीजिएगा आपकी सबसे ज़्यादा अवार्ड किस फिल्म को मिला है, तो ये है नोमाडलैंड। अब आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है, ये आप हमें कमेंट करके बताएंगे। और ये भी आप बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा, और इस तरह की वीडियो अगर आपको और चाहिए तो भी आप हमें बता सकते हो। Thank you for watching.